हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आज सुबह की क्लास में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करते हैं। और आज की क्लास में हम लोग कवर करने वाले हैं हिंदी के थर्टी क्वेश्चंस, हिंदी का पूरा कंप्लीट प्रैक्टिस सेट। सभी क्वेश्चंस आपको आपके पैटर्न के, आपके एग्जाम के जो आपका न्यू पैटर्न है उसी के अकॉर्डिंग कराए जा रहे हैं। और ये आपका लगभग जो प्रैक्टिस सेट नंबर है वो फिफ्टीन नंबर है, यानी कि आपके इसके पहले चौदह प्रैक्टिस सेट और आ चुके हैं। तो वो सिर्फ आपके हिंदी के, इसी प्रकार के आपके पर्यावरण अध्ययन, बाल विकास और संस्कृत के भी डेली प्रैक्टिस सेट आते रहते हैं, सुबह नौ बजे, शाम को चार बजे। दोनों क्लासेस को अधिक से अधिक संख्या में देखते रहिएगा। पूरी आपकी तैयारी कराई जा रही है। जो भी आपका स्कोर बने वो भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा पिछली क्लासेस की तरह। और अगर क्वेश्चन पसंद आए तो भी बताना मत भूलिएगा। चलिए अब देखते हैं पहले क्वेश्चन से। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द चतुर का समानार्थी शब्द नहीं है? समानार्थी शब्द यानी कि पर्यायवाची शब्द एक ही होते हैं दोनों, और कौन सा नहीं है यानी कि तीन है एक नहीं है, वो आपको अलग कर देना। खुदगर्ज, तीव्र बुद्धि, हाजिर जवाब या फिर कुशल। तो चतुर का पर्यायवाची शब्द पूछा गया, समानार्थी शब्द पूछा गया। तो देखिए दोस्तों, तीव्र हो गया, हाजिर जवाब हो गया और खुदगर्ज और कुशल हो गया। खुदगर्ज जो है ये आपका चतुर का पर्यायवाची शब्द नहीं है। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, जो आपका नहीं है, नहीं वाला अलग करना था, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। अगला सेकंड नंबर क्वेश्चन है, घोटक का तद्भव शब्द क्या होगा? घोटा, घोटना, घोड़ा या फिर घोटू। देखिए घोटक जो है ये आपका तत्सम शब्द है। तत्सम शब्द वे होते हैं जो संस्कृत के ही सामान्य भाषा में प्रयोग किए जाते हैं, और तद्भव शब्द वे होते हैं जो संस्कृत से कुछ ना कुछ परिवर्तन के बाद हिंदी में लिए गए हैं। तो दोस्तों घोटक आपका एक प्रकार से संस्कृत के या तत्सम शब्द में आता है और इसका तद्भव होता है घोड़ा। सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, संस्कृत के शब्दार्थ में भी पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन है, सर जो कि सरोवर का पर्यायवाची है, यदि सर के प्रथम वर्ण सा के स्थान पर सा लगा दिया जाए तो उसका अर्थ क्या बनेगा? यानी कि आपको दिया गया सर, इसकी जगह अगर हम डायरेक्ट सर कर दें ये वाला, तो इसका अर्थ क्या बनेगा? सरोवर, सत्व, वाण या फिर शाखा। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, तुरंत आंसर करते रहिए जल्दी से। देखिए क्वेश्चन कितना घुमाकर पूछा गया, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसका आपका सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। इस प्रकार के सर का अर्थ होता है वाण, सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, खाली स्थान चंगा तो कटौती में खाली स्थान लोकोक्ति को पूरा कीजिए। दोनों में आपको भरना बहुत इजी है, आप लोग पहले पढ़ चुके हैं। तन नंगा, मन गंगा, विचार जल या फिर मन यमुना। तो देखिए आपने पढ़ा होगा कौन सा ऑप्शन सही, मन चंगा तो कठौती में गंगा। तो इसका आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? फोर्थ नंबर का बी ऑप्शन।
पहले में भर जाएगा मन चंगा तो कठौती में गंगा, दूसरे में गंगा भर दिया जाएगा। यही वाला बी नंबर ऑप्शन सबसे सूटेबल दिया गया है। अगला आपका फाइव नंबर क्वेश्चन, आवश्यकता से अधिक वृष्टि होने पर उसके लिए कौन सा उपयुक्त शब्द किया जाएगा? यानी कि जब वृष्टि यानी कि वर्षा जब होती है बहुत अधिक हो जाए, आवश्यकता से अधिक हो जाए, वाक्यांश के लिए एक शब्द है तो क्या होगा? अल्पवृष्टि, अनावृष्टि, अतिवृष्टि या फिर अधिवृष्टि। तो जब वर्षा अधिक हो जाए, सामान्य से अधिक वर्षा होने को अगर हम एक शब्द में लिखें तो उसे हम कहेंगे दोस्तों अतिवृष्टि, यानी कि बहुत अधिक वर्षा होना। अल्पवृष्टि यानी कि कम वर्षा होना, अनावृष्टि यानी कि वर्षा बिल्कुल भी ना होना। इसका आपका सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, अतिवृष्टि कहा जाता है। अगला आपका सिक्स नंबर क्वेश्चन है, अब अली रही गुलाब में आपत कटीली डार में कौन सा अलंकार है? अब अली रही गुलाब में उपमा अलंकार, उत्प्रेक्षा, अन्योक्ति या फिर अतिशयोक्ति। इसमें आपका कौन सा अलंकार होगा? सिक्स नंबर क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है और इसमें आपका उपमा अलंकार हो जाएगा। बी नम, ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं सेवन नंबर क्वेश्चन पर, देखिए जल्दी से। अधजल गगरी छलकत जाए, इस मुहावरे का वाक्य में प्रयोग बताइए। वाक्य में प्रयोग किया गया, फूटी हुई गगरी से जल टपकता है, या कह सकते हैं अर्थ बताना डायरेक्टली आपको। आधे जल से भरी गगरी छलकती जाती है, कम गुण वाला व्यक्ति दिखावा बहुत करता है, आधे जल से भरी गगरी नहीं ले जानी चाहिए। तो सेवन नंबर क्वेश्चन है और इसका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? देखिए, कम गुण वाला व्यक्ति दिखावा बहुत करता है, तो इसका आपका सी नंबर ऑप्शन जो दिया गया है यही बिल्कुल सही हो जाएगा। अधजल गगरी छलकत जाए, सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं एट्थ नंबर क्वेश्चन पर। दिए गए वाक्य में एक शब्द रेखांकित है, उसमें प्रयुक्त उपसर्ग किस कोटि का है ये आपको बताना है। उपसर्ग की अलग-अलग कोटियाँ होती हैं, अलग-अलग प्रकार होते हैं, उसी में आपको बताना है। विद्यालय का उप प्रधानाचार्य जिम्मेदार व्यक्ति है, तो प्रधानाचार्य में क्या लगा है? उप उपसर्ग लगा हुआ है, किस प्रकार का है? तत्सम उपसर्ग, तद्भव उपसर्ग, विशेष विदेशद उपसर्ग या फिर देशज उपसर्ग। एट्थ नंबर क्वेश्चन है और इसका आपका ए नंबर ऑप्शन तत्सम उपसर्ग के अंतर्गत आता है आपका उप जो लगा हुआ है, ये याद कर लीजिएगा। अगला बहुत अच्छा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी मैथिली शरण गुप्त जी की रचना नहीं है? मेघनाद वध, अर्जन विसर्जन, कादम्बरी या फिर प्रदक्षिणा। जल्दी से बताइएगा मैथिली शरण गुप्त जी की कौन सी रचना नहीं है। नहीं का विशेष ध्यान रखिएगा, बहुत से लोग यहीं पर आकर गलती कर देते हैं। नाइन नंबर क्वेश्चन, सीधे सीधे सी नंबर ऑप्शन। संस्कृत में भी आपको बिल्कुल रटा दी थी और पिछली क्लास में मैंने आपसे यही क्वेश्चन पूछा था, कादम्बरी किसकी रचना है? तो दोस्तों ये बाणभट्ट जी की रचना है, बाणभट्ट की, याद कर लीजिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। बाणभट्ट की रचना का नाम है कादम्बरी और बाकी तीनों रचनाएं जो है मैथिली शरण गुप्त जी की हैं, याद कर लीजिएगा। और पूरा आपका हिंदी साहित्य के इतिहास की प्लेलिस्ट बनी हुई, चाहे आप चैप्टर वाइज देखिए, चाहे आप युग वाइज या टॉपिक वाइज या आपकी सभी रचनाएं जैसे भी देखना चाहे सभी क्लासेज आपको उसी एक ही पार्ट में, एक ही प्लेलिस्ट में एक साथ मिल जाएंगी। लगभग पाँच नंबर, पाँच से छः नंबर आपके वहीं से पक्के होंगे, जरूर देख लेना। टेन नंबर क्वेश्चन है, ईश्वर तुम्हें दीर्घायु दे, अर्थ के आधार पर वाक्य का भेद बताइए। प्रश्नवाचक वाक्य, विस्मयवाचक वाक्य, इच्छावाचक वाक्य या फिर निषेधवाचक वाक्य। तो ईश्वर तुम्हें दीर्घायु दे, टेन नंबर क्वेश्चन है, इसका सी नंबर ऑप्शन इच्छावाचक वाक्य, यानी कि हम अपनी इच्छा को व्यक्त कर रहे हैं, ईश्वर तुम्हें दीर्घायु दे, सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं इलेवन नंबर क्वेश्चन पर। दिए गए विकल्पों में से कृपण का विरुद्धार्थी शब्द क्या है? अब देखिए विरुद्धार्थी शब्द, काफ़ी लोग आ, सोच रहे होंगे विरुद्धार्थी शब्द क्या होता है, यानी कि विलोम शब्द, तंग दिल, कंजूस, उदार या फिर उधार। तो कृपण दिया गया है, कृपण का आपका विलोम शब्द क्या होगा? इलेवन नंबर क्वेश्चन है, इसका सी नंबर ऑप्शन आपका हो जाएगा उदार, यही वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। कृपण माने होता है एक तरीके से कह सकते हैं कठोर हो, निर्दयी हो, कुछ भी कह सकते हैं। तो ये आपका कृपण का विलोम हो जाएगा उधार, उदार आपका सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। विरुद्धार्थी का मतलब भी आपका विलोम होता, कंफ्यूज मत होना। अगला, रसोत्पत्ति में आश्रय की चेष्टाएं क्या कही गई हैं? रसोत्पत्ति में आश्रय की रस के उत्पन्न होने में जो आश्रय की चेष्टाएं बताई गई, विभाव, आलंबन, अनुभाव या फिर उद्दीपन। ये भी आपको बहुत अच्छे से पढ़ाया था। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन है, सी नंबर ऑप्शन। अनुभाव जो होता है दोस्तों, ये आश्रय की चेष्टाएं इनको कहा जाता है। सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, छंद का सर्वप्रथम उल्लेख कहाँ मिलता है? ऋग्वेद में, उपनिषद में, सामवेद में या फिर यजुर्वेद में? छंद का सबसे पहले जो उल्लेख देखने को मिला है वो कौन से वेद में देखने को मिला है? थर्टीन नंबर क्वेश्चन, इसका आपका ए नंबर ऑप्शन ऋग्वेद में देखने को मिला। देखिए छंद आपके किस में होते हैं? काव्य में देखने को मिलते हैं, काव्य की रचनाओं में देखने को मिलते हैं। और ऋग्वेद जो है आपका ये इन्हीं चौपाइयों पर आधारित है, तो ये आपका छंद जो है ऋग्वेद में देखने को मिला था। इसका आपका ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला, एक देशीय का विलोम क्या होगा? एक देसी शब्द दिया गया, इसका विलोम शब्द बहुदेशीय, विदेशी, स्वदेशा, स्वदेशी या फिर सर्वदेशीय। एक देशीय का विलोम शब्द जो आपका हो जाएगा वो आपका हो जाएगा सर्वदेशीय। डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, याद कर लीजिएगा। अगला फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है, गिरीश में कौन सी संधि है? गुण संधि, दीर्घ संधि, वृद्धि संधि या फिर यण संधि? जल्दी से बताइएगा कौन सा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। गिर प्लस इस गिरीश बन जाता है शब्द आपका, और ये आपका फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है, इसका बी नंबर ऑप्शन दीर्घ संधि। बहुत बढ़िया, काफ़ी लोग अच्छे से तैयारी कर रहे हैं और निश्चित मानिए अगर आपने पूरे फिफ्टीन जो आपके प्रैक्टिस सेट आ चुके हैं सबको पूरा पूरा सॉल्व कर लिया तो आपके लगभग 27 अंक कहीं नहीं गए हैं। जितना आप लोग अच्छा हिंदी में स्कोर कर लेंगे वो आपके बाकी जो कमज़ोर विषय हैं, कोई भी एक विषय तो कमज़ोर होता ही है सबका, तो वो आपका वहाँ से कवर हो जाएगा। इसलिए अच्छे से जितनी अच्छी आप इधर फोकस कर लेंगे उतना ही समय कम लगेगा और अच्छे से अच्छे अंक लेकर आएंगे। बहुत बढ़िया। अगला 16 नंबर क्वेश्चन है, कुछ बच्चे इधर आओ वाक्य में विशेषण पहचानिए। कुछ बच्चे इधर आओ, संकेतवाचक, गुणवाचक, संख्यावाचक या फिर परिमाणवाचक। 16 नंबर क्वेश्चन है और इसका आपका सी नंबर ऑप्शन क्या हो जाएगा, देखिए जल्दी से। कुछ बच्चे इधर आओ, इसमें विशेषण पहचानना है, तो ये दिया गया आपका, ये आपका हो जाएगा संख्यावाचक, सी नंबर ऑप्शन। कुछ लिखा है, ये आपका विशेषण हो गया और ये विशेषण जो है आपका संख्यावाचक विशेषण के अंतर्गत आ जाएगा, सी नंबर ऑप्शन। और संख्यावाचक में भी दोस्तों अनिश्चित संख्यावाचक है, कोई आपको निश्चित संख्या तो दी नहीं गई है, तो अनिश्चित संख्यावाचक है, सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला 17 नंबर क्वेश्चन है, पापी का स्त्रीलिंग क्या होगा? पापन, पापिन, पापिया या फिर पापिनी। पापी शब्द दिया गया और स्त्रीलिंग पूछा गया, यानी कि इस शब्द का सीधे सीधे बताना आपको, तो इसका आपका पापिन होता है, C number B number option में दिया गया पापिन, यही वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। पापी शब्द का स्त्रीलिंग जो होता है वो आपका पापिन हो जाएगा, बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए क्वेश्चन, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एक नंबर आपका पक्का होगा यहाँ से। किस वाक्य में सकर्मक क्रिया नहीं है? सकर्मक क्रिया नहीं दी गई, यानी कि आपकी सकर्मक क्रिया क्या होती है जिसमें कर्म भी दिया गया हो। मोहन हंसता है, सुधीर कार चलाता है, पुलिस ने चोर को पकड़ लिया या फिर रामू को दवा पिलाओ। कौन सी सकर्मक क्रिया नहीं है? नहीं वाला बताना। तीन क्वेश्चन आपके इस प्रकार के आ चुके हैं, तो याद रखिएगा। देखिए इसमें कार चला रहा है, इसमें चोर पकड़ा जा रहा है, इसमें दवा पी जा रही है, यानी कि इनमें कोई ना कोई कर्म आपको देखने को मिल रहा है और आपको नहीं वाला चुनना है, तो ए नंबर ऑप्शन मोहन हंसता है, यही सीधे सीधे अलग हो जाएगा, ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला आपका 19 नंबर क्वेश्चन है, ब्राह्मी से किस लिपि की उत्पत्ति हुई है? ब्राह्मी लिपि जो है हमने आपको बताया था सभी की मुख्य लिपि जो है आपकी ब्राह्मी लिपि है। अब इसकी उत्पत्ति किससे हुई है, यानी कि ब्राह्मी लिपि से किस लिपि की उत्पत्ति हुई है? देवनागरी, खरोष्टी, गुरुमुखी या फिर कैथी। 19 नंबर क्वेश्चन, तुरंत आंसर करिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है आपका हिंदी के अंतर्गत और इसका आपका ए नंबर ऑप्शन देवनागरी लिपि जो है आपकी ये ब्राह्मी लिपि से बनी हुई है, तो ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। इसकी मातृ लिपि की बात होगी तो ब्राह्मी लिपि होती है। अगला आपका 20 नंबर क्वेश्चन है, इन वाक्यों में से अशुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। वे भारत के भावी प्रधानमंत्री हैं, वह दंड देने योग्य है, वह सोमवार को आएगा या फिर उसकी कमीज नई है। अशुद्ध वाक्य चुनना है, तीन सही दिए गए, एक गलत दिया गया, तो आपका बी नंबर ऑप्शन है वे दंड देने योग्य हैं, यही वाला आपका वह दंड देने योग्य है, ये आपका गलत दिया जाएगा, दिया गया है, इसका आपका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, अगला आपका क्वेश्चन है दंड के लिए योग्य नहीं लगेगा। ठीक है, आपका अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी फर्स्ट नंबर क्वेश्चन, इक्कीसवां क्वेश्चन, गोबर गणेश ये किस समास का उदाहरण है? संबंध तत्पुरुष, संप्रदाय तत्पुरुष, करण तत्पुरुष या फिर अधिकरण तत्पुरुष। तो ये आपका ट्वेंटी फर्स्ट नंबर क्वेश्चन, इसका आपका सी नंबर ऑप्शन करण तत्पुरुष है। कौन सा है? करण तत्पुरुष। सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, याद कर लीजिएगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अब अगर आपका क्वेश्चन आएगा तो इजी तो नहीं आएगा, और अगर टफ आएगा तो इसी प्रकार का आएगा, क्योंकि ये भी आपके काफ़ी लोग गलत कर देते हैं और इसी प्रकार के क्वेश्चन में कंफ्यूज हो जाते हैं। अच्छे से सभी क्वेश्चंस की तैयारी करते रहे। कोई भी डाउट हो अगर किसी क्वेश्चन में या कोई टॉपिक आपको पढ़ना हो तो वो आप नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, या अगर क्वेश्चंस अच्छे लग रहे हों तो फीडबैक के तौर पर वो भी बताते रहिएगा। साथ ही साथ आपको दोस्तों बताना चाहेंगे, कल शाम को चार बजे की क्लास में हमने आपके ईवीएस के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट पेडागॉजी के बिल्कुल अंतिम समय के लिए रिवीजन के क्वेश्चंस तैयार किए थे। लगभग 45 से 51 लाइनर पॉइंट्स कराए गए, जो कि आपके सीटेट के लास्ट टाइम के रिवीजन के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोगों को 8 दिसंबर का सीटेट का पेपर देना है तो उन क्वेश्चंस को तैयार कर लेंगे, चार अंक आपके वहीं से कम से कम पक्के हो जाएंगे, तो ज़रूर देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, किस क्रम में क्रम वाक्यगत सही विराम चिन्ह लगे हुए हैं? तो देखिए चारों वाक्य आपके सामने हैं, अब इनमें से आपको चुनना है सही जो आपके विराम चिन्ह का प्रयोग हुआ है वो किस में हुआ है। 22 नंबर क्वेश्चन है, कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। अब देखिए कहीं ना कहीं किसी ना किसी में आपको गलती जरूर सामने साफ-साफ दिख जाएगी, एक भी गलती दिख गई तो उसे छोड़कर अगले पे बढ़ जाइए, टाइम वेस्ट नहीं करना है, यही स्मार्ट सर्च के अंतर्गत आता है। तो ए नंबर ऑप्शन नारी तुम केवल श्रद्धा हो, यही वाला ऑप्शन सही दिया गया है। बाकी आपके कहीं ना कहीं सब में गलती देखने को मिल जाएगी, देख लीजिएगा। चलिए बढ़ते हैं 23 नंबर क्वेश्चन पर, कौन सी बोली अथवा भाषा हिंदी के अंतर्गत नहीं आती है? कन्नौजी, वांगरू, अवधी या फिर तेलुगु। सीधे सीधे कुछ सोचना ही नहीं। 23 नंबर क्वेश्चन है कि आपने तेलुगु बोली हिंदी के अंतर्गत देखी है? नहीं देखी होगी, तो डी नंबर ऑप्शन जो आपका दिया गया है ये बिल्कुल अलग हो जाएगा। अगला 24 नंबर क्वेश्चन है, कबीर की भक्ति का स्वरूप क्या था? कबीर किस भक्ति शाखा के कवि माने जाते थे? सगुण भक्ति, सूफी मतवादी, वैष्णव मतवादी या फिर निर्गुण भक्ति। तो दोस्तों आपको आपने पढ़ा था कि जो आपका 24 नंबर क्वेश्चन है और आपका जो भक्ति काल था उसके अंतर्गत कौन-कौन से कवि हुआ करते थे। एक आपके होते थे प्रेम आश्रयी, एक होते थे भक्ति आश्रयी या राम आश्रयी, इस प्रकार के हमने बताए थे। उसमें भी आपके सगुण और निर्गुण इस प्रकार के होते थे। तो ये आपके जो निर्गुण भक्ति के कवि थे वो कबीरदास जी इसी के अंतर्गत आते हैं। डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अभी अंत में आपसे क्वेश्चन भी पूछा जाएगा जिसका आंसर आप लोगों को अधिक से अधिक संख्या में कमेंट बॉक्स में देना है। जरूर जुड़े रहिए, पूरी तैयारी करते रहिए, 100% की आपकी तैयारी यहीं पर कराई जाएगी। अगला, सार्वनामिक विशेषण बनते हैं संज्ञा से, संज्ञा सर्वनाम से, सर्वनाम से या फिर क्रिया से। जो आपके सार्वनामिक विशेषण होते हैं किससे मिलकर बनते हैं? 25 नंबर क्वेश्चन सी ऑप्शन, नाम से ही क्लियर होगा, सार्वनामिक दिया गया तो जाहिर सी बात है सर्वनाम से ही तो बनेंगे, सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा व्यंजन पार्श्विक है? तो पार्श्विक व्यंजन का नाम बताइए, सा, ला, झा या फिर या। तो पार्श्विक व्यंजन हमने आपको बहुत अच्छे से पढ़ाया था, लुंठित, पार्श्विक, अर्धस्वर, ये सब आपको पढ़ाए थे वर्णमाला के अंतर्गत। हिंदी की चैप्टर वाइज क्लासेस का लिंक दे देंगे, जरूर देख लीजिएगा जा करके। इसका आपका बी नंबर ऑप्शन है ला। कौन सा पार्श्विक है? ला जो होता है ये आपका पार्श्विक व्यंजन के अंतर्गत आता है और अंतस्थ व्यंजन के अंतर्गत भी आता है। आपका अगला क्वेश्चन है, धुंधला शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय, धु, धुंध, ला, प्रत्यय बताना। प्रत्यय वो होता है जो अंत में लगता है, तो धुंध में आपका प्रत्यय लगा हुआ, क्या प्रत्यय लगा है? ला प्रत्यय लगा हुआ है, धुंध लगा है और इसमें ला लगा देंगे तो आपका शब्द बन जाएगा धुंधला। सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। 27 नंबर क्वेश्चन का याद कर लीजिए। चलिए अगला बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसमें थोड़ा कंफ्यूजन भी था, ये क्वेश्चन मैं पहले करा चुका हूँ, काफ़ी लोगों को कंफ्यूजन था, वो कंफ्यूजन भी दूर कर देंगे। चलिए देखिए जल्दी से, कौन सा व्यक्तिवाचक संज्ञा का उदाहरण दिया गया है? नदी, गंगा, गाय या फिर आम। जल्दी से चूज करिए। तो दोस्तों लास्ट क्लास में हमने जब ये क्वेश्चन डिस्कस किया था उसमें मैंने आपको उदाहरण बताया था सी नंबर गंगा, 28 नंबर क्वेश्चन का सी ऑप्शन, और 100% यही वाला ऑप्शन सही होगा। जिन लोगों ने इसके अलावा गाय और आम बताया था उनका बिल्कुल गलत है, बिल्कुल गलत है, कुछ सोचने की ही ज़रूरत नहीं है, एक नंबर आपका तुरंत चला जाएगा, तो कुछ भी सोचने की ज़रूरत नहीं। अब जो लोग आम बता रहे थे, देखिए आम कोई आपकी व्यक्तिवाचक संज्ञा तो है नहीं, अब व्यक्तिवाचक संज्ञा कैसे हो जाएगी? आम की तो बहुत सी प्रजातियाँ आती हैं, 100-200 प्रजातियाँ आती हैं, तो कैसे आप कह सकते हैं आम व्यक्तिवाचक है? जब किसी एक इंडिविजुअल प्रजाति का नाम लेंगे, जैसे हमने कह दिया दशहरी, तब तो आपका हो सकता है। और यहाँ क्या दिया गया, सीधे सीधे गंगा दे दी गई हैं, तो ये आपके एक व्यक्तिवाचक किसी नदी का नाम दिया गया है, और नदी अगर हटा दें तो किसी लड़की का नाम हो सकता है, तो वो कुछ भी दिया रहेगा वो आपका व्यक्तिवाचक के अंतर्गत ही आएगा, इसलिए सी नंबर ऑप्शन सही है और बिल्कुल भी आपको कुछ भी नहीं देखना, यही वाला सही हो जाएगा। काफ़ी लोगों ने कमेंट करके डाउट क्लियर पूछा था, इसलिए मैंने क्लियर कर दिया, अब याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है 29 नंबर क्वेश्चन, अंतिम दो क्वेश्चन बचे, जल्दी से देखें। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द विशेष से है? आसीन, अग्नि, मथुर या फिर कर्मठ। विशेष से वो होता है जिसकी विशेषता बताई जाती है, और जो विशेषता बताने के लिए शब्द होता है वो विशेषण कहलाता है। तो 29 नंबर क्वेश्चन है, इसका आपका बी नंबर ऑप्शन अग्नि जो दिया गया है ये आपका विशेष के रूप में होगा, क्योंकि अग्नि बहुत तेज जल रही है, तो अग्नि कैसी जल रही, बहुत तेज है, तो अग्नि कैसी होगी, विशेष हो गया, बहुत तेज जो दिया गया है ये आपका विशेषण हो गया। इस प्रकार से क्लियर हो जाएगा। अब दोस्तों आपको एक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। अभी ऊपर आपने कबीरदास जी का नाम तो सुना था, लेकिन कबीरदास जी को जो रचनाएं हैं साखी शब्द रमैनी, तीन रचनाएं आपने सुनी होंगी, साखी शब्द रमैनी, इनको एक साथ एक जगह जो एकत्रित करके रखा गया वो किस में रखा गया, कौन सा क्या नाम है उसका, जो इनके शिष्यों ने तैयार किया था, जिसमें इनकी इन तीनों रचनाओं को एकत्रित करके रखा गया, इनके सभी दोहों को, रचनाओं को रखा गया है। उसका नाम आपको अधिक से अधिक संख्या में कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना है। जितना अच्छा आप लोग आंसर देंगे उतनी आपकी अच्छे से तैयारी होगी। मुश्किल से दो सेकंड का समय लगेगा। क्वेश्चंस कैसे लगे लाइक करते रहिएगा। और कबीरदास जी की सभी रचनाओं के संग्रह को, संपूर्ण संग्रह को किस नाम से जाना जाता है। अंतिम क्वेश्चन है थर्टी नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित प्रश्न में समूह समूहार्थक शब्द को चुनिए, यानी कि जिससे आपको समूह का अर्थ प्रकट हो रहा, कार्य, आवश्यकता, समन्वय या फिर पूर्ति, कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। थर्टी नंबर क्वेश्चन है, इसका आपका सी नंबर ऑप्शन दिया गया। देखिए जल्दी से सी नंबर ऑप्शन में समवाय दिया गया, ये आपका समूहार्थक शब्द के अंतर्गत आता है, तो यही सी नंबर ऑप्शन हंड्रेड परसेंट सही हो जाएगा। अच्छे से याद करिएगा, पूरे तीस क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए। कितने क्वेश्चन आपके सही हुए जल्दी कमेंट करके बताइए, लाइक करिए, शेयर करिए। कुछ क्लासेस के लिंक नीचे दिए गए, हिंदी की चैप्टर वाइज क्लास के, हिंदी साहित्य के इतिहास की प्लेलिस्ट, सब कुछ नीचे दिया गया। कुछ पुराने प्रैक्टिस सेट भी दिए गए हैं। जो क्लास पसंद आए उसको जरूर देखिए, शेयर करते रहिए, कमेंट बॉक्स में अपने विचार देना मत भूलिएगा। जो भी डाउट हो वो क्लियर कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करके शाम चार बजे की जो सीटेट की आपकी स्पेशल क्लासेस चल रही हैं आठ दिसंबर तक के लिए, उनको भी जरूर देखते रहिए। मिलते हैं कल आज शाम की क्लास में। Thank you दोस्तों।